कैसे पता चले कि डिजिटल डिमेंशिया के शिकार हो गए हैं?
बहुत बढ़िया। फिजिकल एंड बिहेवियरल दो चीजें देखनी है। उस इंसान की गर्दन ऐसे रहेगी, नॉर्मल बैठेगा, नॉर्मल चलेगा। क्यों? पीछे जो मसल है वो स्ट्रेच हो जाती है और आदत हो जाती है ऐसे करने की, क्योंकि स्क्रॉलिंग ज्यादा करता है।
सड़क पे भी चल रहे हैं तो हाथ ऐसे,
सड़क पे भी चल रहे तो ऐसे चलेगा। कंधा झुका होगा, जिसको कहते हैं स्लॉच, ये, और हाथ की पोजीशन मैक्सिमम ऐसे रहेगी, मतलब स्क्रॉलिंग पोजीशन में। तीन चीजें। बिहेवियर, बिहेवियर क्या होगा? आपसे बात कर रहा है एक सर्टेन टॉपिक पे, सडनली वो किसी और टॉपिक पे चला जाएगा, क्योंकि आदत वही, बेचैनी है, आदत वही हो चुकी है कि फास्ट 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 चेंज करो।
बेचैनी हो जाए,
कुछ टॉपिक पे बात हो रही थी, किसी और की चर्चा हो जाएगी, आपको लगेगा कि ये इनकोहेरेंट बात कर रहा है, उसका अटेंशन स्पैन ऐसा हो गया, डिजिटल डिमेंशिया का शिकार है। बैठा है बैठा है, अपना मोबाइल ढूंढने लगेगा, मोबाइल उठा लेगा, कुछ करने लगेगा। थोड़ी देर में आप पूछेंगे हुआ क्या, हम बात कर रहे हैं, हैं बात कर रहे हैं, क्या बात हुई? आपको लगेगा कि हुआ क्या है इसको, डिजिटल डिमेंशिया का शिकार है, उसकी मजबूरी हो चुकी है। Nomophobia, no mobile phone, nomophobia एक एडिक्शन कॉइन कर दिया गया अमेरिका में। उसको बेचैनी होगी, लगेगा मेरा फोन कहाँ है, मेरा फोन कहाँ है। 2 मिनट उसका फोन अगर हटा दिया जाए तो वो नोमोफोनिया, बेचैनी।
बेचैनी हो जाने लगती है।
फैंटम रिंग, PHANTOM, Phantom मतलब झूठा, फैंटम रिंग, उसको सुनाई देती है मेरी घंटी बज रही है, मेरे फोन की घंटी बज रही है। फोन टटोलेगा, मेरे फोन कहाँ है, घंटी बज रही है, देखेगा घंटी नहीं बज रही है, झूठा रिंग। इसका शिकार हो चुका है, मतलब ये डिजिटल डिमेंशिया में जा चुका है इंसान। उसको लेकिन वापस ला सकते हैं कि ब्रेन को भी उतना डैमेज नहीं हुआ है कि वापस नहीं आ सकता। एक्चुअल डिमेंशिया नहीं है ये, ये वापस आ सकता है।
ये हैबिचुअल है।
जरूरत है, ये हैबिचुअल है, हैबिट है, हैबिट के बाद एडिक्शन होता है, एडिक्शन के बाद एक्चुअल ब्रेन डैमेज होता है। तो इस हैबिट और एडिक्शन के स्टेज से हम इसको वापस ला सकते हैं ऐसे इंसान को, और ये नॉर्मल इंसान हो सकता है। सिर्फ उसको लाइन खींचनी है पैसिव और एक्टिव पैसिव स्क्रॉलिंग में।